हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है 24 चैप्टर में thousand vocabulary from The Hindu के। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला वर्ड है एडिशन। डेफिनेशन है the action और process of adhering to a surface और ऑब्जेक्ट। देखिए आप यहाँ देखिए, ये सब क्या है? ये सब मकड़ी का जाला है। तो ये सब जो हैं, ये सब मकड़ी के जाले में लगे हुए एक तरह का गोंद है जो मकड़ी छोड़ती है, ओके, अपने प्रे को या फिर मतलब अपने शिकार को फंसाने के लिए। तो देखिए यहाँ लिखा है स्टिकिंग, ओके, या फिर ग्लूइंग, ओके। जब मक्खी आके बैठती है इन जालों पे तो क्या होता है? जब मक्खी आके इन जालों पे बैठती है तो वो फंस जाती है। इसका मतलब क्या होगा? The action और प्रोसेस, वो आके चिपक गई। एडहियरिंग, एडहियरिंग मतलब चिपकाना, किसके साथ? किसी सरफेस या ऑब्जेक्ट के साथ। ये एक तरह का सरफेस है, ये एक तरह का एरिया है, सरफेस, सरफेस एरिया, ओके। तो इसी प्रोसेस को हम एडहेशन बोलेंगे, चिपकाना। देखिए पोस्टर, पोस्टर चिपकाने को भी एडिशन ही बोलेंगे, okay. Sticking, you are sticking posters to a wall, therefore it is adhesion. Next word की तरफ चलते हैं, वर्चुओसो। डेफिनेशन है a person highly skilled in music और अनदर आर्टिस्टिक परस्यूट। देखिए यहां देखिए, ये कंकड़ फेंक रहा है, ये क्या हुआ? कंकड़ फेंक रहा है। और ये कौवा जो है ये स्ट्रॉ से पानी पी रहा है, ओके। कुछ कुछ इतना अच्छा नहीं कर पाते हैं और कुछ कुछ हाईली स्किल्ड होते हैं। जैसे आप लेंगे तो ए आर रहमान को लीजिए या फिर आतिफ असलम को लीजिए, हम्म, या फिर राघव सच्चार को लीजिए। Raghav Sachar is skilled in nine type of music instruments. वो नौ तरह के म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट्स में स्किल्ड है, उसको आता है नौ तरह का म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट बजाना उसको आता है। So he is a type of, so he is a virtuoso. Genius, देखिए इस एक्ट को हम जीनियस कहेंगे, ओके। देखिए नाइव, देखिए यहाँ वर्चुओसो, नाइफ मतलब क्या? गधा। ये कौवा कंकड़ डाल के पानी पीने का कोशिश कर रहा है, क्योंकि कंकड़ डालेगा तो पानी ऊपर आएगा, पिएगा, और ये डायरेक्टली पी लेना है। ओके, आपने स्प्राइट का वो ऐड देखा होगा, कौवा अपना चोंच थोड़ा शार्प करता है, यहाँ एक छेद कर देता है और पानी पी लेता है। That is also a type of virtuoso. Next word की तरफ चलते हैं, वेव। डेफिनेशन है ए होमलेस, नेग्लेक्टेड और abandoned person, specially a child. देखिए यहाँ मीनिंग है ओके रैगामफिन, रैगामफिन और गटर स्नाइप। इसका मतलब क्या है? जो बोलते नहीं है गटर के कीड़े, या फिर ए बदमाश लड़के जो लोग गली वली में घूमते रहते हैं, जिन लोग का कोई है नहीं, जो लोग अनाथ है और जो लोग चोरी चकारी करके जीते हैं। ये देखिए, ये बच्चा चुराने की कोशिश कर रहा है बूट्स, ओके, ताकि बाहर कहीं जाके बेच पाए। ये देखिए, ये उसका अकॉम्प्लिस है। अकॉम्प्लिस मतलब जुर्म में साथी। ओके, नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है अल्टीरियर। डेफिनेशन है existing beyond what is obvious और एडमिटेड, इंटेंशनली हिडन। यहाँ देखिए, ये तो मतलब बहुतों का फेवरेट कार्टून है टॉम एंड जेरी। आपको पता ही है, हमेशा झगड़ते रहते हैं टॉम एंड जेरी। ये देखिए जेरी क्या कर रहा है, जेरी वाइट फ्लैग दिखा रहा है। वाइट फ्लैग का मतलब है आई सरेंडर, मैं हार मानता हूँ। ऐसा करने से क्या होता था, टॉम रुक जाता था। रुकने के बाद जेरी उसके आंखों को या फिर उसके मुंह को लात मार के भाग जाता था बचने के लिए। तो जेरी का वो जो मोटिव है, मोटिव मतलब क्या, सोच, that is ulterior, that is hidden. वो हार मानने के बहाने टॉम के आंख या फिर टॉम को पीट के भागना चाहता है, that is ulterior. Next word की तरफ चलते हैं, टेल टेल। डेफिनेशन है रिवीलिंग, इंडिकेटिंग और बिट्रेइंग समथिंग। देखिए रिवीलिंग का मतलब क्या है? रिवीलिंग का मतलब है ही रिवील्ड माई आईज। क्या बोलते हैं हम, उसने मेरी आंखें खोल दी। इंडिकेटिंग, अभी इंडिकेटिंग मतलब क्या है? अभी आप जाते वक्त देखते हैं साइन बोर्ड ऐसा होता है, ओके, एक लड़का एक लड़की ओके, इन पे एक ऐसा बना हुआ होता है, वो ये रोड पे साइन लगा हुआ होता है। इसका मतलब क्या है, आगे स्कूल एरिया है, आप थोड़ा धीरे गाड़ी चलाए। वो आपको इंडिकेट कर रहा है कि आगे स्कूल एरिया, या फिर बिट्रेइंग समथिंग। देखिए ये ऐसे बता रहा है जैसे कोई सीक्रेट बता रहा हो, इसी को हम बिट्रेयल बोलते हैं। आपने अपने दोस्त को कुछ बोला कि भाई ये किसी को मत बताना, वो जाके पूरे क्लास में बता दे रहा है। That is a type of betrayal. So tell tale. Okay, next word की तरफ चलते हैं, stupor. Definition, a state of near unconsciousness और इनसेंसिटिबिलिटी, सॉरी इनसेंसिबिलिटी। यहाँ देखिए ये बेहोशी की कगार पे है, ये बेहोश होने ही वाला है। क्यों? आंख पे एक मुक्का खाया इसने, ठीक है। देखिए डेज, डेज मतलब क्या? सर घूमने जैसा लगना, स्टेट ऑफ सेंसलेसनेस, बेहोशी की हालत, ठीक है। सेंसलेसनेस मतलब क्या? अभी हम बोलते हैं सेंसलेसनेस एक चीज़ है, स्टेट ऑफ सेंसलेसनेस एक और चीज़ है। ओके, सेंसलेस मतलब वो बेहोश है, स्टेट ऑफ सेंसलेसनेस मतलब बेहोशी की हालत में है, मतलब वो उठ नहीं पा रहा है। देखिए कोई दारू पी लेता है ज़्यादा, ओके, कोई ज़्यादा अल्कोहल पी लेता है, ओके, तो वो क्या होता है, वो ड्रंक हो जाता है, ए ड्रंकन स्टूपर, ठीक है, एक पियक्कड़ जो बेहोशी की कगार पे है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं, रिसेंड। डेफिनेशन है रिवोक, कैंसल और रिपील ए लॉ, ऑर्डर और एग्रीमेंट। यहां देखिए ये क्या लिखा है, कॉन्ट्रैक्ट। ओके, कॉन्ट्रैक्ट। अभी बीफ, बीफ खाने पे बैन है, ओके, क्योंकि बीफ खाने पे बैन है, अगर हम ऐसा लॉ पास कर दे जहां बीफ खाना अलाउ हो जाए तो वो क्या होगा, वो दैट is रिसेंट। हम उस लॉ को कैंसल कर रहे हैं, तोड़ नहीं रहे हैं, हम उस लॉ को रिवोक कर रहे हैं। नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं, एक्रिमनी, डेफिनेशन है बिटरनेस और इल फीलिंग। बिटरनेस मतलब क्या? कभी-कभी हमको बहुत बुरा लगता है ना, या फिर ऐसा लगता है कि क्या होगा मेरे ज़िंदगी के साथ, क्या हो रहा है ये, मैं अपनी ज़िंदगी के साथ सही कर रहा हूँ कि नहीं, आगे कुछ अच्छा होगा कि नहीं। दैट इज़ बिटरनेस। ओके, कड़वी सोच या फिर इल फीलिंग, बुरी सोच अपने लिए या फिर किसी और के लिए भी। दो भाई हैं, there are two brothers, there are two brothers, उनमें से एक अच्छा है, दूसरा बुरा है। ओके, ये जब भी अच्छा काम करेगा और ये जब भी बुरा काम करेगा हम इसको बैड ब्लड बोलेंगे। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं। डिमिनिश, मेक और बिकम लेस। देखिए बिकम लेस मतलब क्या? अभी आप for example you have just had a breakup, okay, आपका अभी अभी ब्रेकअप हुआ है, आजकल हो रहा है, okay, this is the normal truth. क्योंकि आपका ब्रेकअप हुआ है तो आप जितना खुश थे वो धीरे-धीरे कम हो रहा है। Okay, listen, you are less happy, your happiness is diminishing, आपका खुशी धीरे-धीरे कम हो रहा है। देखिए यहाँ हम केक को काट के क्या करते हैं, we are diminishing the cake. Make मतलब क्या? खाना, that is a type of doing, make is type of do verb. Okay, next word की तरफ चलते हैं। मिर्थ, डेफिनेशन है अम्यूजमेंट स्पेशली एज एक्सप्रेस्ड। डेफिनेशन है amusement specially as expressed in laughter. ये देखिए, this character is called Snoopy. Okay, this is a type of cartoon. ये क्या बोल रहा है? ये P, he is in a joyful state, he is in joy.
उसको मज़ा आ रहा है, वो उत्साहित है, ओके, और वो अपनी खुशी जाहिर करने के लिए हंस रहा है। अभी मिर्थ मतलब क्या, आप कम पढ़ के गए हैं, सोचिए किसी एग्जाम में आपने किसी चैप्टर को मिस कर दिया है, पर उस चैप्टर में से ज़ीरो क्वेश्चन आता है और एग्ज़ाम में आपके सौ में से नाइन्टी फाइव आ जाते हैं, जो कि अनएक्सपेक्टेड था। Then you will be in a state of mirth. आप तभी खुश होके हंस के अपनी, अपना उत्साह जाहिर करेंगे, that is mirth. इसी के साथ मैं आज का वीडियो ख़त्म करता हूँ। होप आपने इस वीडियो से कुछ सीखा। नेक्स्ट वीडियो में आपसे वापस से मुलाकात होगी। तब तक के लिए थैंक यू एंड बाय।